यह वेलकाब बैक ट्यूकरन गेमिंग तो आज की वीडियो ने वाली काफी जादा इंट्रेस्टिंग तो अगर किसी ने भी मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फट आफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बैल नोटिफिकेशन का आइका दबा सबसे फट नी चीज मेरे को लग रही है क्योंकि mostly बंदों ने फेस्बुक पे फेक स्क्रीनशॉट मतलब उनोंने डंग से एडिटिंग भी नहीं करिए उस स्क्रीनशॉट पे और उसको उठा है और उठाके उनोंने अपना फेस्बुक पर डाल दिया जस्ट तो गें सम तो गाइज वीडियो को लहाज देखना और बिल्कुल भी स्किप मत करना तो गाइज जैसे कि मैं अभी आपको पोश्ट दिखा रहा हूँ यह मेरी खुद की पोश्ट है तो मैंने डाल दिया है तो में रीजन इनका यही है जैसे कि अभी न्यू वर्जन आ गया है आप लोग बंदे में लेंगे क्योंकि सब बंदे बदे क्या सूच रहे हैं कि उल्ड वर्जन यूज करेंगे तो हमारा अकाउंट बैन हो जाएगा यह बिल्कुल गलत है ठीक है ओल्ड वर्जन यूज करने साहां आपका अकाउंट बैन हो सकता है बट अगर आप फेर प्ले गरो तो इसके सारे अकाउंट सेफ हैं बड़ इसके खुद के अकाउंट में वार्निंग आ गई है ठीक है तो भई मेनी कलिफ हमेशा वार्निंग दे देता है और ऐसे डारेक्ली अकाउंट तो बैन नहीं करता तो जैसे कि मैं आप लोगों को बता दूं कि अकाउंट हां बैन होते ह हैं और हो भी रहे हैं तो गाइस जो मेन रीजन एन अकाउंट बैन होने का तो वह वह यह है कि जो लोग पागल होगी तरह 2400 घंटे यह सातो दिन और 365 दिन अपने को अकाउंट को उपन रखके और उससे अनलिमिटेट कोईंस ट्रांसफर करते ही रहते हैं कभी इधर से प्रूस करके एक बार इधर से एक बार इधर से तो भाई उनके अकाउंट हो रहे हैं बैन ठीक है गाइस और यहां फिर जो दोड़े टाइम पहले कैश ट्रिक चलती थी तो मैं किसी चैनल का नाम तो नहीं लेना चाहूंगा बट चलती थी वह कैश ट्रिक और काफी चैनल पर है वह कैश ट्रिक और काफी लोगों ने उससे एजिली ब्लैक डायमंड अकाउंट बना लिया था तो गाइस अकाउंट हो रहे हैं वह वाले बैन हो रहे हैं और प्लस जो लोग रूट करके और 125 कोईंस में ही वह बरले लगा लेते हैं तो वह अकाउंट हो रहे हैं तो गाइस जैसे मैं बता दूँआ आप लोगों को कि अगर आप लोग यूज कर रहे हो कोईंट ट्रांसफरिंग पतलब बिना रुकर आप लोग कर रहे हैं तो भाई आपका अकाउंट जल्दी ही बैन हो जाएगा और अगर आपने बना रखा है किसी कैश ट्रिक से तो भी आपका अकाउंट बैन हो सकता है बट अगर आप लोग इनकी जो स्क्रीन शॉट बाइने वीडियो में दिखाए हैं अगर आप लोग इनके स्क्रीन शॉट एक वर इक और से दिखो तो आपको साफ पता चलेगा कि भाई आधे से जादा आधे से जादा जो हैं स्क्रीन शॉ रहे हैं मेरे एक friend का account है तो मैं उसको use करता हूं transfer के लिए जो दूसरा account है मेरे तो भाई मेरे वो दोनों account safe हैं और भाई transferring भी यह होता है कि अगर आप बार बार black pot कर रहे हो तो आपको data करता है बट अगर आप उसमें एक दो ball pots करोगे और फिर black डालोगे ना तो आप कभी भी detect नहीं हो पाओगे और जैसे कि आप जब भी करो transfer थोड़ा बहुत उसके बाद आप quickly जाके अपना data clear करके और उसको दुबारा open कर दो और अपनी idea को बार बार different IP से open मत करो और यही एक solution है इसका तो guys बस आज की video इतनी दी और इस video में बस यही बताना था कि यार यह accounts banned तो हो रहे हैं बट हो रहे हैं वो यह वाले हो रहे हैं जो cash trick लगा के यू बनाए हूए है black diamond और जो account 24 गंटे 7 दिन transferring करते हैं तो guys I hope कि आप लोगो वीडियो समझ में आ गई होगी और आपको आपको अच्छी भी लगी होगी तो guys अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please give a thumbs up to this video by liking this video and share this video with your friends to give them a very good information तो guys accounts banned नहीं हो रहे हैं mostly screenshot fake आते से जादा क्या 90% screenshot fake जो एक आदा account banned वो भी उसके owner के कारण ही होगा यहां तो owner बार बार डिफरेंट countries change कर रहा होगा यहां फिर वो owner उसमें unlimited bar coins transfer करे जा रहा होगा यहां फिर उससे coin increase कर रहा होगा यहां बना रहा होगा तो guys यही थी आज की वीडियो like करना share करना और subscribe करना में चैनल को अगर नहीं हो